नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आ गया हूं। दरअसल वीडियो ये जो है ये रशिया के मिलिट्री डॉक्ट्रिन से लेकर है, जो कि भारत, चाइना और रशिया के मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तीनों के सरहद यानी कि जो बॉर्डर्स हैं उससे रिलेटेड ये न्यूज़ है। दरअसल दोस्तों बात ये है कि आज से करीब 10 साल पहले 2014 में कर, जो 2008 से लेकर 2014 तक की मिलिट्री डॉक्ट्रिन थी उस वो लीक हो गई थी 10 साल पहले। और लीक करने का काम जो किया था ये अमेरिका ने किया था। दरअसल दोस्तों उसमें साफ-साफ 29 पॉइंट्स लिखे हुए हैं। 29 पॉइंट्स में एक पॉइंट ऐसा लिखा हुआ है कि आज नहीं तो कल रसिया और चाइना के बीच में युद्ध होगा। युद्ध होगा। एक शहर है, एक जगह है जो व्लादिवोस्तोक के नाम से है, वो रसिया को अभी बिलोंग करती है, वो रसिया का देश के अंदर आती है। तो उस शहर को, उस जगह को चाइना कहता है कि ये मेरी है और रसिया कहता है मेरी है। अभी खुलकर दोनों इस पर लड़ाई नहीं कर रहे हैं, लेकिन आज नहीं तो कल इसी को लेकर के लड़ाई होगी। तो जब ये लड़ाई होगी तो उसमें रशिया का ये मानना है कि सबसे पहले चाइना उसके ऊपर एक छोटा हमला करेगा। उस हमले में वो ये देखना चाहेगा कि रशिया इसमें किस तरह से चाइना से लड़ता है। फिर वो जब पहला अटैक देख लेगा, फिर उसके बाद वो उस सेकंड अटैक करेगा जो एक एडवांस लेवल का अटैक होगा। अब इस एडवांस लेवल के अटैक जब आएगा चाइना की तरफ से रशिया के पास, तो रशिया का कहना है कि उस वक्त हम अपना न्यूक्लियर अटैक करेंगे चाइना के ऊपर। न्यूक्लियर अटैक इसलिए करेंगे क्योंकि रशिया के पास जो उसकी सेना है वो लिमिटेड है और जो उसकी बॉर्डर है वो दुनिया में सबसे बड़ी बॉर्डर है। तो इतनी उसके पास सेना नहीं होगी कि वो चाइना से सैनिकों से लड़ाई कर सके, इसलिए वो न्यूक्लियर अटैक कर देगा। जैसे कि अभी हमको देखने को मिल रहा है रशिया जो यूक्रेन से लड़ाई कर रहा है, वहाँ तो उसने अपनी मिलिट्री उतार दी, क्योंकि कहीं ना कहीं वहाँ पे यूक्रेन के साथ उसके न्यूक्लियर अटैक करना ठीक नहीं था। वो रशिया की बॉर्डर बिल्कुल लगती हुई है और वो लिमिटेड बॉर्डर है और वहाँ से वो मिलिट्री के साथ लड़ाई कर सकता था, इसलिए वो उसके साथ गया। लेकिन चाइना के साथ ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि रशिया के जो फ्रंट खुलेंगे वो बहुत ज़्यादा खुलेंगे। अच्छा, ये भारत के लिए गिफ्ट क्या है? दरअसल उस डॉक्ट्रिन में एक चीज़ ये भी लिखी हुई है कि जब भी भारत की और चाइना से युद्ध होता है तो उस केस में रशिया हमेशा भारत का साथ देगा। भारत इसका पुराना एक दोस्त है, वो मजबूरी है ऐसा रशिया का करना, वो कोई खुशी से नहीं करेगा भारत का साथ देगा। दरअसल बात ये दरअसल बात कुछ ऐसी है कि चाइना का जो भी पड़ोसी देश हैं, सभी के साथ चाइना के कुछ ना कुछ रिलेशन ख़राब हैं। कहीं उसका मोस्टली तो उसके ज़मीन से विवाद ही जुड़ा हुआ है। उसमें क्या है कि कोई भी ऐसा भी देश नहीं है जो चाइना से प्रॉपर वे में लड़ सके, चाइना को कोई टक्कर दे सके सिवाय भारत के। तो एक तरफ भारत एक चाइना को टक्कर दे सकता है, दूसरी तरफ रशिया चाइना को टक्कर दे सकता है। तो भारत भी चाहेगा कि रशिया हमेशा स्ट्रांग रहे और रशिया भी चाहेगा कि भारत स्ट्रांग रहे, क्योंकि ये दोनों जब स्ट्रांग रहेंगे तो चाइना कभी भी लड़ाई नहीं करेगा, क्योंकि चाइना एक फ्रंट पे तो लड़ाई करने के लिए तैयार हो सकता है, लेकिन कभी भी वो दो फ्रंट पे लड़ाई नहीं लड़ना चाहेगा। अब ना वो रशिया से लड़ाई करना चाहेगा एक साथ और ना ही भारत के साथ कभी एक साथ लड़ाई करना चाहेगा। आप ऐसा समझ लो कि मान लो कि रशिया और चाइना का युद्ध शुरू हो जाता है, चाइना ने लड़ाई छेड़ दी, अब भारत के बॉर्डर पे जो उसकी सेना लगी हुई है तो चाइना वहाँ से अपनी सेना तो नहीं हटा सकता भारत के साथ, भले उसकी लड़ाई ना चल रही हो। और ऐसे ही मौके हमेशा देखे जाते हैं। अगर कभी भी रशिया चाइना की लड़ाई होगी तो उसी वक्त भारत के पास भी मौका रहेगा चाइना के ऊपर अटैक करके कुछ अपनी ज़मीन जो उन्होंने कब्जा रखी है भारत की, उसको वापस लेने का। तो ऐसे मौके कोई भी देश कभी भी छोड़ता नहीं है, इसलिए चाइना कभी भी ये अफोर्ड नहीं कर सकता है कि एक साथ दो दो वो फ्रंट में लड़ाई लड़े। बाकी अगर दूसरे कंपैरिजन देखें अगर रशिया और चाइना का, तो उसमें बहुत ही असमानताएं हैं। जैसे कि अगर हम पॉपुलेशन वाइज देखें तो चाइना की पॉपुलेशन रशिया से करीब दस गुना ज़्यादा है। जैसे कि चौदह करोड़ पॉपुलेशन अभी रशिया की है और चाइना की पॉपुलेशन 140 करोड़ है। पहला तो डिफरेंस यही है। दूसरा इकॉनमी वाइज भी अगर हम देखें तो चाइना जो है इकॉनमी वाइज विश्व में नंबर दो की इकॉनमी है, उससे ज़्यादा पैसा सिर्फ अमेरिका के पास है और किसी के पास नहीं है। तो रशिया इकॉनमी वाइज भी कहीं पे स्टैंड नहीं करता। लेकिन एक चीज़ है टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी वाइज अगर देखें उसमें भी डिफेंस की टेक्नोलॉजी, उसमें रसिया का कोई जोड़ नहीं है। रसिया की टेक्नोलॉजी डिफेंस की बहुत ही अच्छी है। यहाँ तक कि आप ये समझिए कि चाइना खुद रसिया से डिफेंस इक्विपमेंट बहुत से खरीद चुका है, जिसमें कि एस फोर फोर हंड्रेड जो इसमें बहुत बड़ी चीज़ है जो चाइना ने रसिया से खरीदी हुई है। तो डिफेंस के मामले में तो रशिया बहुत आगे है चाइना से। तो दोस्तों ये कहीं ना कहीं भारत के लिए भी एक गिफ्ट है कि हमको रशिया का साथ मिलेगा। ऐसा रशिया के दूत, राजदूत पहले भी एक इंटरव्यू में बोल चुके हैं कि रशिया हमेशा भारत के साथ खड़ा हुआ है, चाहे वो एलएसी का मामला अभी गलवान के इंसिडेंस था, वहाँ पे भी हमको देखने को मिला है कि कहीं ना कहीं रशिया का इनडायरेक्टली सपोर्ट भारत को था। रशिया ने उस केस में चाइना का बिल-, बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं किया था, ना ही वो चाइना के साथ आया था, उसने भारत का ही सपोर्ट किया। डायरेक्टली कोई शब्द नहीं बोले, लेकिन इनडायरेक्टली आप देखें वो चाइना के साथ खड़ा नहीं था। और हालांकि चाइना के साथ उसको इस वक्त ज़्यादा अच्छे से अपने रिलेशन मेंटेन करके चलना है, इसलिए क्योंकि रशिया इस वक्त बहुत ही परेशानी में है। रशिया के पास इस वक्त इकॉनमी उसकी बहुत ही कमज़ोर है, कहीं ना कहीं नाटो देश उसको परेशान कर रहे हैं, पश्चिमी देश जैसे अमेरिका है, पूरा यूरोप रशिया को इस वक्त परेशान करने में लगा हुआ है, इसलिए वो रशिया चाइना के साथ ज़्यादा भी आ चुका है। ठीक है दोस्तों, इससे रिलेटेड और भी कोई डेवलपमेंट आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। Thank you.
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।